तो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे Gujarat state fertilizers and chemical limited यानी कि GSFC ने अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं और साथ में क्या कुछ अनाउंस हुआ चलिए देखते हैं। अनाउंसमेंट जो हुई है वो है फाइनल डिविडेंड जो कि रहेगा चार रुपये पर इक्विटी शेयर यानी दो सौ परसेंट। तो चलिए तो होगा डिविडेंड। अब देख लेते हैं भी इसके रिजल्ट्स कैसे और उसका इंपैक्ट कैसा रहेगा। कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देखेंगे, ऑल फिगर इन रुपीज़ लाख में रखे हैं, इसको जो है अभी करोड़ में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको जो है अभी ये क्वार्टर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे और ये आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड। तो चलिए देखते हैं टोटल इनकम। तो टोटल इनकम जो हमें देखने को मिली अभी अब की बार वो क्या है, लगभग दो लाख एक हज़ार सात सौ छियालीस लाख की, करोड़ में कन्वर्ट करें तो बनता है अभी दो हज़ार सत्रह करोड़ छियालीस लाख। ये तो हो गया अभी रिवेन्यू टोटल इनकम, ठीक है। रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन क्या अभी एक हज़ार नौ सौ पैंसठ करोड़ का। वहीं आप लोग देखो प्रीवियस क्वार्टर में क्या था अभी दो हज़ार नवासी करोड़ का, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर था दो हज़ार चार सौ ग्यारह करोड़ का। तो ईयर टू ईयर रिवेन्यू टूटा है, तो क्वार्टर टू क्वार्टर भी आप लोग देखो रिवेन्यू में गिरावट है, वो चाहे आप लोग रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से देखो चाहे टोटल इनकम देखो। उसके बाद देखोगे इसके एक्सपेंसेस यानी जो खर्चे रहे हैं भाई, तो अब की बार खर्चे कैसे हैं, तो यहाँ पर देखोगे लगभग एक हज़ार नौ सौ तिरानवे करोड़ के, जबकि प्रीवियस में एक हज़ार नौ सौ चालीस करोड़ थे, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में दो हज़ार एक सौ पाँच करोड़ के। ईयर टू ईयर इसके एक्सपेंस कम है, लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर एक्सपेंस बढ़े हैं। और अब की बार जो रिवेन्यू एक्सपेंस तो ज़्यादा है, मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है, लेकिन कितना प्रॉफिट है चलिए वो देख लेते हैं भाई। Net profit for the period या फिर आप लोग देखोगे भी आफ्टर टैक्स अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो प्रॉफिट्स हमें देखने को मिल रहा है भाई वो है लगभग चौबीस करोड़ तिरालीस लाख का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में एक सौ सत्रह करोड़ का था। वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में भाई लगभग दो सौ चौबीस करोड़ का प्रॉफिट। तो ईयर टू ईयर आप लोगों के प्रॉफिट्स में काफ़ी बड़ा डिक्लाइन है, तो क्वार्टर टू क्वार्टर भी हमें प्रॉफिट्स में एक बिग डिक्लाइन देखने को मिल रहा है और इसका नेगेटिव असर आएगा या पॉजिटिव, चलिए वो देखते भी इसका earning per share. Earning per share कैसा है, सिक्सटी थ्री पैसे, जबकि प्रीवियस में क्या था दो छियानवे, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में पाँच रुपये चौंसठ पैसे। तो ये इसके रिजल्ट अभी देखो। अब जो मार्केट एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स हैं वो कैसे हैं, अगर बात की जाए ईपीएस की, आया कितना अभी तिरसठ पैसे और एक्सपेक्ट किया गया था दो रुपये साठ पैसे, तो एक्सपेक्टेड ईपीएस से कम है, इसका मतलब यहाँ पर ये मिस हुआ है। उसके बाद देखोगे भाई रिवेन्यू, रिवेन्यू की अगर बात की जाए तो लगभग अठारह सौ सत्तर करोड़ का रिवेन्यू एक्सपेक्ट किया गया था, आया तो उन्नीस सौ पैंसठ करोड़ है। तो आप लोग देखोगे रिवेन्यू तो ठीक है, बीट किया रिवेन्यू के मामले में, लेकिन जो ईपीएस टूटा है ना अभी और जो प्रॉफिट्स टूटे हैं उसका स्टॉक के ऊपर हमें बिल्कुल नेगेटिव असर कल के दिन देखने को मिलेगा। इसके अलावा और कुछ पूछना कमेंट में पूछ सकते हो, ठीक है। रिवेन्यू सेगमेंट्स यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आप लोग देख लेना और ये आपको टोटल एसेट्स वगैरह देखने को मिलेगी जो कि प्रीवियस के मुकाबले में देखो इसमें कंसोलिडेटेड में इंक्रीज हुई है। और यहाँ पर आपको कंपनी के ऊपर जो डेट वगैरह है वो भी देखने को मिल जाएगा भी, यहाँ पर कम किया है कंपनी ने, सॉरी या फिर ज़्यादा हुआ है, तो प्रीवियस से जो है अभी कंपनी के ऊपर डेट हमें इंक्रीज होते हुए नजर आया। तो टोटल यही अपडेट है। इसके अलावा कैश फ्लो स्टेटमेंट्स यहाँ पर देख लेना। And thank you for watching the video.